हेलो फ्रेंड्स दिस इस मी चिरांशुवालिया और आज मैं आपको एक नए कोर्स का इंट्रक्शन देने वाला हूं दिस कोर्स इस बाउट कंप्यूटर साइंस फॉर क्लास टेंथ तो हम इस कोर्स के अंदर कंप्लेटली सी बीसी का पैटन फोलो करने वाले हैं जितने भी सी इस में तो वह कोशन भी हम करने वाले थाकि कैसे कोशन साथ हैं आपके फाइनल एक्जाम में और किस टाइप से आपको टैंप करने वारेाने वाले हैं तो इसका मतलब यहह नहीं कि हम कंप्यूटर पर फोकस ना करें जो बच्छे आगे इंजिनिरिंग में computer science prefer करने वाले हैं so वो आथ से पढ़ाई करने स्टार्ट कर दें क्योंकि जो आपका class 10th में आने वाले है जो क्लास 12 में computer आने वाले है वो सारा का सारा आपका आपके engineering के अंदर दो साल तक सेम रहने वाले हैं आपके सब्जेक्ट सेम रहेंगे जिस्ट इंक्लूड कुछ नए ने टोबिक सुझाएंगे और उन्हें एडवांस वे में बढ़ाया जाएगा अब इस आपको एक basic introduction देने वाले हैं वो होते क्या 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 है कैसे हैं क्यों है क्या है आपको इंट्रोडक्शन होगा basic आपके class 11th 10th और 12th के अंदर इन आफ्टर टू यर्स आपके इंजिनेरिंग के अंदर सेम बढ़ाया जाने वाले हैं बस वो एडवांस वी के अंदर ओके सो अभी हम FID करने वाले हैं foundation of information technology मैं आपको इसके कुछ chapters बता देता हूं हमारा chapter 1 ह इंटरनेट basics second है internet services database concepts Microsoft Access जिसे हम MS Access भी कहते हैं HTML inserting image and links in HTML working with table in HTML introduction to XML societal impacts of IT so यह आपके chapter है CBSC के जो हम cover करने वाले scores के अंदर और मैं आपको unit unit wise weightage भी बिता रहता हूं कि कौन सी unit कितने marks की है इस course के अंदर हम completely हम theory को prefer करने वाले practical के मैं नया course launch करूंगा बट अभी इस time के लिए हम आपकी theory cover करने वाले हैं इस course में complete आपका full course है यह FIT foundation of information technology का जो की है class 10th के लिए unit 1 है basic of IT वो 10 marks की है second unit information processing tools जो 25 marks की है unit 3 societal impacts of IT जो की 5 marks की है so आपके 3 theory units है जो 40 marks की आते हैं आपके paper में so इस course के अंदर हम अभी just theory cover करने वाले है तो यह full course on academy पे live है आप मेरे को on academy पे जाके follow कर सकते हैं मेरे username चिरान शुवा लिया और course का full link मेरे description में अड़ कर दिया है अब वहाँ पे click करके मेरे को follow कर सकते हैं course को enroll कर सकते हैं course को like कर सकते हैं और comment करके मेरे बता सकते हैं कि course आपको कैसा लगा अगर आपको कुछ problems आती है आप चाहते हो कि यह जो भी covered नहीं हुआ है इस question मेरे को doubt है तो आप वह भी comment section में mention करके बता सकते हैं ताकि मैं आपके डाउट क्लियर कर सकूँ और उन course पर वीडियो बनाके आपके जितने भी सारे डाउट्स हैं सब के सब क्लियर कर सकूँ ओके गाइस thank you so much follow करें मुझे अकडमी पे link description में add है